जिस तट पर, जिस तट पर प्यास बुझाने से अपमान प्यास का होता हो, तो उस तट पर प्यास बुझाने से प्यासा मर जाना बेहतर है। साथियों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का PVR Study में। उम्मीद है कि आप आ गए हैं, जुड़ गए हैं। आगे बढ़ें। जो लोग चैटिंग में अब तक काफी देर तक मस्ती कर रहे थे, आधे घंटे से क्लास लेट थी, कृपया करके उसे बंद कर दें। अब वो पढ़ाई पे ध्यान दें, हो गया वो टाइम खत्म। शालिनी जी कमेंट आपका आ रहा है। शिरोमणि शर्मा, रामगोपाल, पंकज सिंह, अंजनी यादव, धीरज, मोहित प्रजापति, वंदना कुमारी, शोएब, हिमांशु पांडे, मनीषा सिंह और बहुत से कैंडिडेट जुड़े हैं। सभी का बहुत बहुत welcome. क्या मेरी आवाजें अब तक आ रही हैं? बोलो भैया, चलिए आगे बढ़ी। चलो ये बताइए, संख्या 500 का 25% कितना होगा? बहुत छोटा सवाल है, एकदम बच्चों वाला, थोड़ी शर्म करिए और बताइए। 500 का 25% कितना होगा, फट से बताओ। अरे ये तो जैसे आपका नाम पूछ लिया, और क्या नाम भी तुम्हें सोचना पड़ता है। बढ़िया, चलो ठीक है, बहुत अच्छा भैया। 100 का 25% 25, तो 500 का है तो 25 पंचे 125। इसका सबसे पहला कोई आंसर दिया अगर खोपड़ी उपड़ी खजुआ करके तो उनका नाम है, अ, अंकित शुक्ला, सुनीता, अंजनी। ठीक है, ये वो कैंडिडेट हैं जिन्होंने पहले बताया है। जिंदगी में ना पहले आओ पहले पाओ वाला सिस्टम हर जगह होता है, लेट हो जाओगे तो कहीं गिनती नहीं होने वाली है। ये सब पढ़ चुके हो ना? एक और भी सवाल बता दो फिर, लगे हाथ क्वेश्चन नंबर दूसरा है ये। ये बताइए कि 0.5 हुआ 0.50 में कौन बड़ा है? क्या ऐसा पॉसिबल है?
सब बताओ कौन बड़ा है या कौन छोटा है या दोनों बराबर हैं, क्या है? महिमा यादव, शिबू, शिरोमणि। चलो भैया आबा चला फिर बतावा। संख्या पद्धति अब तक पढ़ चुके हैं। संख्या पद्धति में स्थानीय मान, अंकों शब्दों में विस्तृत रूप, सम विषम संख्या, भाज्य अभाज्य, रियल नंबर, इमेजिनरी नंबर, ये सब खत्म हो चुका है। जोड़ घटाना गुणा भाग पढ़ चुके हैं। UP DELED का सिलेबस है ये। भिन्न के प्रकार पढ़ चुके हैं, भिन्न का जोड़ घटाना गुणा भाग पढ़ चुके हैं। दशमलव संख्याओं में प्रयुक्त स्थानीय मान ये भी पढ़ा चुका हूं। भिन्न को दशमलव में बदलना ये सीखे हो ना कि नहीं? अपवर्तक समापवर्तक ये पढ़ाया हूं BASIC MATHS में, मैंने कहा उसी में देख लेना, इसी के एक दिन पहले पढ़ाया था। एलसीएम एचसीएफ भी आज पढ़ा दिया उस क्लास में 9 बजे वाली में। थोड़ा रुक जाता हूं बीच में कुछ सेकंड जैसे हजम हो जाए। तो भाज्य भाज्य भी कल पढ़ा दिया था, इसके पहले ना, कल या परसों पढ़ाया हूं। तो प्रतिशत का टॉपिक कल चला था क्या? हाँ, परसेंटेज कल चला था। छठवां चैप्टर है आंकड़ों का ग्राफीय निरूपण एवं बीजगणितीय व्यंजक। तो आंकड़ों का ग्राफीय निरूपण तो बिना पीडीएफ के संभव नहीं है, लेकिन बीजीय व्यंजक वाला हम बता सकते हैं यहाँ पे। उसके बाद अगला है बिंदु रेखा रेखाखंड, अध्याय 7 है ये। किरण कोण ये सब पढ़ेंगे इसमें। त्रिभुज आयत सब पढ़ा चुका हूं, मतलब पढ़ाऊंगा अभी, सॉरी इस बैच में नहीं पढ़ाया। तो परसेंटेज के कुछ क्वेश्चन और भी करवा दिए जाए ना। इसका आंसर क्या बताए दोनों? कुछ लोग बता दिए इसमें कौन बड़ा है। अरे गधा चाचा, ये एक को बड़ा नहीं है, दोनों बराबर है, ये दोनों बराबर है। इसके बाद कितना भी सुनना लगा दो कोई फायदा नहीं है, क्योंकि इंसान तभी तक बुरा होता है जब तक जिंदा होता है। मरने के बाद हर इंसान की लोग तारीफ करते हैं, फलाने बहुत अच्छा रहे बहनी, बहुत ठीक रहे, सबका भला करते रहे।
तो इसको मैं क्यों बोला? इसको मैं इसलिए बोला क्योंकि अगर ऐसे है यानी दशमलव के बाद कोई नंबर है, उसके बाद कितना भी जीरो लगा दो उस पर कोई फर्क नहीं पड़ता। सेम उसी तरह जैसे किसी इंसान के मर जाने के बाद तुम कितना भी उसके लिए अच्छा करो कोई फायदा नहीं। समझ रहे हो कि नहीं? तो ये दोनों बराबर हैं, इसीलिए पूछा था। पूजा दुबे आया समझ में? सुनीता, पंकज कुमार वर्मा, सभी को आया? आगे बढ़े, चलो तो थोड़ा प्रैक्टिस हो जाएगा आज। बताइए, सत्रह बटा पांच को भिन्न में बदलिए, कर लेंगे? चलिए थोड़ा सा हम परसेंटेज के छोटे छोटे क्वेश्चन प्रैक्टिस करवाएंगे क्योंकि इसमें से कुछ ना कुछ आएगा जरूर, तो आपको आना चाहिए। चला भैया, मैंने बताया है कि किसी भी आ, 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 को भिन्न में बदलिए। अरे भिन्न में नहीं, <laughs> रुक जा रे दादा, प्रतिशत में बदलिए। सौ से गुणा करिए ना, कितना आएगा? तीन सौ चालीस परसेंट। सौ से गुणा करेंगे बीस आएगा, सत्रह बीस का गुणा करवा भैया तो सत्रह दूना चौंतीस, तीन सौ चालीस परसेंट आएगा। क्वेश्चन से आंसर, आंसर से क्वेश्चन आ सकता है। तीन सौ चालीस परसेंट का मान ज्ञात कीजिए, कर लोगे? सौ से भाग करेंगे, एक शून्य से एक शून्य निपट जाएगा, चौंतीस बटा दस। दो से करोगे तो भैया ये फिर से आ जाएंगे, यानी क्वेश्चन से आंसर, आंसर से क्वेश्चन। आया समझ में? आगे बढ़े, चलिए। पांच दशमलव दो को प्रतिशत में बदलिए, चेंज इनटू परसेंटेज।
अगर किसी को एक से अधिक बीमारी है तो उसको एक एक बीमारी की दवा देनी चाहिए। सारी दवा एक साथ देने के बाद हो सकता है कि रोगी रहे ना रोग, तो भाई रोगी को तो बचा के रखना है, रोग भगाना है। यहाँ पर एक से अधिक बीमारी होने का तात्पर्य यह है कि इसमें दशमलव भी लगा है और परसेंटेज में भी चेंज करना है। तो पहले हम एक समस्या देखेंगे, पहले दशमलव हटाएंगे, इतना हर किसी को पता है कैसे होता है, नहीं पता है तो जीरो लेवल देखिए। दशमलव हटा दिया, परसेंटेज में चेंज करने के लिए हमेशा सौ से गुणा करते हैं। कर ले भैया, दस दहमा सौ, पाँच सौ बीस परसेंट आएगा हो, देख लो फट से, मैं हट जाता हूँ, छुप जाता हूँ कहीं। चलो बावन परसेंट नहीं आएगा, पाँच सौ बीस परसेंट आएगा चच्चा हरो। चलिए सभी को समझ में आई ये बातें, बोल दो एक बार हाँ यस, जोर से हाथ उठा के बोलो, और क्लास को लाइक जरूर करिए, जिम्मेदारी आपकी है। हम्म ठीक है भैया। तो कल जैसा कि मैंने कहा था कि इसमें जो स्टोरी टाइप के बड़े बड़े क्वेश्चन हैं वो यहाँ तो पॉसिबल है नहीं, लेकिन फिर भी जो छोटी छोटी चीज़ें हैं वो हम निकाल के आपके सामने लाएंगे। चलिए टेन पॉइंट तीन पाँच को परसेंटेज में बदलिए, चेंज इनटू परसेंटेज। अब चला भैया शुरू कर रहा हूँ। तो यहाँ से जब दो अंक पर दशमलव हटाएंगे तो नीचे सौ से भाग होगा, क्योंकि दो अंक पर दशमलव है। परसेंटेज में चेंजिंग के लिए सौ से गुणा करेंगे, सबको पता है भैया, सौ से सौ निपट जाएगा, ये चच्चा लोग आजाद हो जाएंगे। एक हजार पैंतीस परसेंट। सरस तिवारी, राहुल मिश्रा, धीरज, चलिए छापिए फटाफट, आगे बढ़ते हैं। अगला जो चैप्टर इसमें पढ़ना है वो अलजेब्रा वाला है। और एक दूसरा का सुन लो। एक परीक्षा में क्वेश्चन है, ध्यान से सुनिए, दिल और दिमाग दोनों से। एक परीक्षा में बारह सौ बच्चे शामिल हुए। बारह सौ बच्चे क्या हुए? शामिल हुए। यदि पचपन परसेंट बच्चे पास हुए यानी उत्तीर्ण हुए तो कितने बच्चे फेल हुए? फेल हो गए भैया। क्वेश्चन हमारी लैंग्वेज में लिखा है, कितने लोग कर लेंगे? एक परीक्षा में कुल बारह सौ बचवा बैठा और जेहमा से सिर्फ पचपन परसेंट पास हुए हैं, बाकी कितने परसेंट फेल हुए फिर? बहुत आसान है। पाँच सौ चालीस बता रहे हैं भाई शुक्ला जी और निधि, इनका भी कुछ आ रहा थोड़ा बहुत बतावा हो, काहे का शर्माता। जो लोग बात कर रहे हैं इनको अभी बताते हैं, डंडा लेके आते हैं, फिर बताते हैं इनकी मम्मी से शिकायत करते हैं। देखिए कुल बच्चे ईमानदारी से हल करने का तरीका देखो, कुल बच्चे कितना है बारह सौ, तो पास परसेंटेज बराबर पचपन परसेंट। कुल पास बच्चे या कुल फेल बच्चे निकाल सकते हो, पैंतालीस परसेंट उसका निकाल लो, या कुल पास, दोनों में से कुछ भी कर लो। तो कुल पास बच्चे कितना, या पास का है कि निकाले हम, जहां अपने घर है हम लिखेंगे कुल फेल। फेल बच्चे कितना, सौ में से पचपन घटावा भैया पैंतालीस परसेंट, अतः फेल होने वाले बच्चों की संख्या, होने वाले बच्चों की संख्या बराबर क्या हो जाएगा, बारह सौ का पैंतालीस परसेंट, दो जीरो दो जीरो निपट जाएगा, बारह पंचे साठ हासिल छः, बारह चौक अड़तालीस, दो पचास चार चौवन, भैया पाँच सौ चालीस। कितना आएगा पाँच सौ चालीस। DELED का क्वेश्चन है, साठ ट्रिक नहीं लगानी है।
सभी को समझ में आया? पिछले ईयर पूछे गए क्वेश्चन है, लिखिए जो परीक्षा में अब तक पूछे गए थे उनको लिखिए। राम ने तीन सौ रुपए में एक रेडियो खरीदा, बाजा पहले के जमाना में बोलते थे। वो उसे कितने रुपया में बेचे कि उसे बीस परसेंट का लाभ हो? बताओ भैया। चलो यहाँ पे अंकित नाम लिख देता हूं, अंकित अच्छा है। अंकित ने तीन सौ रुपया में रेडियो खरीदा, यानी सीपी बराबर कितना? तीन सौ, कॉस्ट प्राइस थ्री हंड्रेड रुपए। कितने रुपया में बेच दे कि लाभ ट्वेंटी परसेंट हो? तो प्रॉफिट कितना है? ट्वेंटी परसेंट पूछ रहा, मतलब बता रहा कितने में बेचे, यानी मोटा मोटा सेलिंग प्राइस यानी विक्रय मूल्य पूछ रहा है, लेकिन कह रहा है उसको बीस परसेंट का लाभ चाहिए, चाहिए ही चाहिए। तो भैया हो चचा हो निकाल लो ना, कैसे निकालोगे? तीन सौ का बीस परसेंट निकालो फटाक दे, बस बाकी छोड़ो। यानी उसको साठ रुपया का लाभ चाहिए, साठ रुपया का लाभ चाहिए। लिखोगे अतः विक्रय मूल्य या सेलिंग प्राइस इक्वल तीन सौ प्लस साठ बराबर तीन सौ साठ रुपया। कितने में? तीन सौ साठ रुपया में बेचेगा तो उसको ट्वेंटी परसेंट मिल जाएगा। अच्छा भैया चलो, रोहित जी शोएब को ब्लॉक करिए पांच मिनट के लिए, एक बार इनको वार्निंग दे करके ब्लॉक करिए इन्हें। आगे अगले में चलें। ये दो हजार उन्नीस में पूछा गया प्रश्न है, याद रखना, पेपर में आया था ये, इसको हल्के में नहीं लेने करे दादा। चलो अच्छा, अगर इनकी इच्छा वक्त के साथ साथ बदल जाए और कहें कि अब ट्वेंटी परसेंट से क्या चलता है, अब बिया क्या बोलते हैं, बिया होएगा, अभी बच्चे हो गए हैं, अब ट्वेंटी परसेंट में काम नहीं चल रहा है, अब हमें प्रॉफिट चाहिए पैंतीस परसेंट, तब बताओ कितने रुपए में बेचेगा फिर भैया, बताओ ना, बताइए कितने में बिकेगा फिर? थोड़ा पानी पी लेते हैं हमका, तब तक तू लोग लड़ाई झगड़ा कर ले, कोनो दिक्कत नहीं है, मार ना करे बस।
मैं परेशान था इन लोगों से, बोतल उठा ले जाते थे, इसलिए मैं इसको अब जूठा करके पीने लगा। और आते हैं लोग ना मेरे पड़ोसी लोग, तो उनको दिखा के पीता हूँ। लेकिन कुछ ऐसे नालायक हैं वो तब उठा ले जाते हैं, देखते हैं तब वो कहते हैं क्या हुआ, चलता है। तो कितने में? 405 रुपया में। अच्छा देखिए आइए, तो 300 का 35% निकालो भैया, कितना? 35%। दो जीरो से दो जीरो निपटाए दो, तीन को 35 से गुणा कर लो तो तीन पचे पंद्रह, तीन त्रिका नौ, एक दस रुपया, यानी उसको लाभ कितना मिलेगा? 105 रुपए ना लाभ। तो विक्रय मूल्य यानी सेलिंग प्राइस इक्वल कितना हो जाएगा? तीन सौ धन एक सौ पाँच बराबर चार सौ पाँच रुपया। सभी को समझ में आया? फट से छाप लीजिए। क्वेश्चन था, अंकित ने एक रेडियो तीन सौ रुपये में खरीदा, अब अंकित चाहते हैं कि पैंतीस परसेंट लाभ मिले इसको बेचें तब, तो बताओ कि अंकित कितना रुपया में रेडियो को बेचेंगे जिससे कि इन्हें पैंतीस परसेंट लाभ मिलेगा। यह भी पूछा गया है दो हज़ार अठारह अठारह में लगभग, ठीक है। चलो भैया अगला सवाल देखो, मगर दिल थाम के, दिल थाम के देखना, 2018 में आया है। देखो एक मोबाइल, आजकल यही तो जिंदगी की सबसे बहुमूल्य सामग्री है। अगर किसी की जिंदगी से मोबाइल ले लो तो विशेष रूप से युवा अवस्था में, तो जान लो आपने उसे जिंदा मार दिया है ना। बस एक महीने के लिए ले लो, बस एक नशा है ये। देखो मोबाइल क्या कह रहा है, दो हजार रुपए में बेचने पर, दो हजार रुपए में बेचने पर दस परसेंट की हानि हुई। दस परसेंट का क्या हुआ? लॉस हुआ। तो विक्रय मूल्य बताइए, सेलिंग प्राइस बताइए, बताइए, जवाब दीजिए फट से।
बतावा हो काहे शर्माता है, लजात का है यार इतना। एक मोबाइल जिसकी कीमत थी भैया दो हजार रुपया, मतलब दो हजार में बेचा गया, सॉरी दो हजार में क्या किया गया, सेल किया गया, तो उसे दस परसेंट की हानि हुई, मतलब प्रॉफिट नहीं हुआ। अब तुम चार साल उसको यूज किए हो, हाँ, कान में लगाए, खोपड़ी में लगाए, पता नहीं कहाँ कहाँ लगाए के, उसके बाद बेचोगे तो लाभ तो होगा नहीं, हानि होगी। देखिए इसको इज्जत के साथ कैसे हल करेंगे एग्जाम में सिस्टम से। बेचने पर यानी सेलिंग प्राइस कितना है, दो हजार रुपया, हानि कितनी है दस परसेंट। ए भाई पूछा का यार, कितने में बेचने पर यानी सेलिंग प्राइस दिया है, अच्छा उतने में बेचा गया, तो यार फिर निकालना क्या है, फिर सेलिंग प्राइस भी निकालना भी है। हाँ दोनों सेलिंग प्राइस ही निकलेगा दोनों दशा में, क्यों? क्योंकि एक बार इतने में बेचा गया तो इतने की हानि हुई, फिर ये बताओ कितने में बेचा गया। नहीं यार रुको रुको एक मिनट, दस परसेंट की हानि हुई तो क्रय मूल्य बताना है, सॉरी तभी तो नुकसान होगा, ये थोड़ा उल्टा हो गया है। क्रय मूल्य यानी उसकी लागत मूल्य कितनी थी ना, उसकी कॉस्ट प्राइस कितनी थी, लागत मूल्य, या इसे अंकित मूल्य भी कहा जाता है, ठीक है, समझ रहे हो। तो क्या निकालना है हमें, कॉस्ट प्राइस निकालना है, बहुत सिंपल है, बिना किसी सूत्र वूत्र के वैसे निकाल लो सिंपल तरीके से। दो हजार दस परसेंट करिए, कितना हुआ दो सौ ना, यानी दस परसेंट हानि का मतलब उसे दो सौ रुपए की क्या हुई, हानि हुई है, ठीक, दो सौ रुपए की हानि हुई है। तो अगर दो हजार में बेचा तो क्या हुआ, दो सौ रुपए की हानि हुई। लागत मूल्य कितनी थी, बाईस सौ रुपया थी, गधा जो लोग अठारह सौ बता रहे हो, अरे अठारह सौ कर दोगे तब तो फिर दस परसेंट की हानि तो दो हजार पे हो रही है और तुम और कम कर रहे हो तो कितना होगा, बाईस सौ रुपया होगा लागत मूल्य। लिखेंगे क्रय मूल्य बराबर कितना, दो हजार प्लस दो सौ बराबर बाईस सौ रुपया, बाईस सौ लिखा है।
बहुत से अभी तक अठारह सौ बता रहे थे, समझ गए ना। ये btc DELED में 2018 में पूछा गया था परीक्षावा में भैया हो, पढ़ लिया एकदम। अब तो पेपर का टाइम आएगा है, वहीं तक तो नहीं पढ़ा, खूब मजा लिया सब भाई। अब तो पढ़ लिया कम से कम, पास हुए बरे तो आई जाए, इज्जतियत बचा लिया, घर वाले नकिया तो न कटावा। रुखसार अंसारी, किरण भाटी सर तो आपने ही मस्तक कर दिए थे ना, मतलब अच्छा मस्तक नहीं कर दिए थे, मिस्टेक कर दिए थे, मतलब विक्रय मूल्य की जगह पर क्रय मूल्य लिख दिया था, यही। अच्छा तो ऐसी बात है। हाँ चलो एक और बताओ, आ, बताओ भैया, बताओ बताओ। जैसे कहा ना फलाने किसके लड़का है, ऐसे बताओ फिर। नब्बे किस संख्या का बीस परसेंट है, बताइए। ऐसा भी सवाल पूछा जा सकता है। किस संख्या का ट्वेंटी परसेंट है बताइए, कमेंट नहीं देखने का। चलो नब्बे किस संख्या का ट्वेंटी परसेंट है? आसान है, आसान है, आसान है, पक्का आसान है। देखो कैसे, नब्बे किस संख्या का ट्वेंटी परसेंट है, माना नब्बे यक्स का ट्वेंटी परसेंट है, तो क्या करेंगे प्रश्नानुसार नब्बे यक्स का ट्वेंटी परसेंट है तो यक्स का ट्वेंटी परसेंट बराबर नब्बे, परसेंट हटाओगे सौ से गुणा बराबर नब्बे, इनका क्रॉस मल्टीपल कर लो, पहले इनको काट पीट लो, निपटा दो, तिरछा गुणा करिए कितना हो जाएगा, दो से कटेगा पाँच, यक्स बराबर पाँच नौ पैंतालीस, भाई साहब चार सौ पचास आए हो, लिख लो फट से, छाप लो, मैं जा रहा हूँ। रितिका पाल साढ़े ग्यारह बजे तक क्लास चलेगा, काहे को चलेगा? इलाहाबाद में लाइट नहीं गुल हुई है, कौन झूठ बोल रहा है? हमारे यहाँ देख रहे हो कितना तगड़ा लाइट है, आपके यहाँ की लाइट का केबल काट ले गया कोई, क्योंकि आपने बिल नहीं जमा किया था।
आ गया सभी को? आगे बढ़े। देखिए जितने टाइप के क्वेश्चन कराए जा रहे हैं इनको दिल और जान में बसा के रखो बस, बाकी टेंशन नहीं लेने का। अरे चल जाए यार। आगे देखिए अगला। हाँ देखो भैया, देखो देखो। <coughs> एक सौ, अबे रुक जा भैया, एक सौ बीस किस संख्या का सत्तर परसेंट है? जिनको लग रहा है कि मैथ बहुत आसान है ना, ये बताओ जल्दी से। चलो पूजा दुबे, महिमा, प्रीति, किरण, शिब्बू, ज्योति। भैया लड़कवन कहाँ गए नो? सब लड़की पढ़ के पास होंगी का? इनका सबका आवत है कहा? एक आध उठी जो अबो करते हैं ना, वो बात करने आते हैं। चलिए ठीक है, मान लीजिए कि क्या है, माना 120 70 परसेंट है। हम्म, आप क्या करेंगे, 120 अगर इसका 70 परसेंट है माना तो क्या है, आ, हल करोगे प्रश्नानुसार यक्स का 70 परसेंट, डायरेक्ट निकाल देता हूं, ठीक है, बराबर 120, एक जीरो से एक जीरो निपट जाएगा, सात यक्स बटा दस, एक सौ बीस बटा एक, इनका तिरछा गुणा करो फटाक दे, इसमें कोई तकलीफ नहीं ना किसी को, दशमलव में जाएगा का होई, दशमलव में जाएगा, हम काहे को फालतू दिमाग लगाए, चलो गुणा कर लेना, हो गया। अंकिता यादव का उत्तर आ चुका है चौरासी परसेंट, इनका पूरा गलत है, बहुत अच्छी तरह से गलत है। तान्या, सिद्धार्थ, महेश श्रीवास्तव, थोड़ा रुकना चाहिए बीच बीच में, बहुत जल्दी नहीं बोलना चाहिए ना, इसीलिए मैं अब थोड़ा थोड़ा रुकने लगा हूं। इसमें आपका एक कन्वर्जन वाले भी क्वेश्चन आएंगे, कन्वर्जन वाले क्वेश्चन आएंगे, जैसे जैसे ये, अरे रुकना रे दादा, जैसे देखो 600 ml दूध, दूध सही लिखा हूं, दो लीटर के कितने परसेंट के बराबर है? ऐसे समझो कि आप भैया 600 ml दूध लेते हो रोज दूध वाले से, और आपकी पड़ोसन दो लीटर लेती है, तो आप उसके दूध के कंपेयर में कितने परसेंट दूध लेते हैं बताइए। कर लेंगे, कितने लोग कर पाएंगे ईमानदारी से बताना, बताइए। कमेंट वमेंट देख ली का? चलो बताओ। हम्म, ठीक है, अब बस बहुत ज्यादा हो रहा है ना, ज्यादा हजम नहीं होगा। हाँ, सरस तिवारी, किरण, पूजा, वंदना, शिरोमणि, शिवानी दुबे, निधि, मनीषा, अंजनी, सभी का कमेंट आ तो रहा है यार, सब तो आने लगा है, बचा कहाँ है फिर अब? सबको आने लगा ना, बंद करें, खत्म। देखो आसान है, आसान है, कैसे बताऊं? देखो पहले तो हम ये जानेंगे, चूंकि भैया एक लीटर बराबर एक हजार एम एल डायरेक्टली दे रहा हूं, इतना तो आप जानते हो, दो हजार एम एल। तो ये मोटा मोटा ये पूछना चाहता है कि जो 600 है वो 2000 का कितना परसेंट है। ऐसे जैसे उसने बताया था ना, ये सूत्र बताया था ना, परसेंटेज बराबर प्राप्तांक गुणे हंड्रेड बटे पूर्णांक, ये सूत्र बताया था शॉर्टकट में। प्राप्तांक मतलब वो छोटा सा भाग जो बड़े भाग का पूछा जा रहा है, यानी 600। पूर्णांक मतलब टोटल वो भाग जिससे वो निकाला जा रहा है, यानी 2000 से। बहुत आराम से कट गया, 30% आएगा भैया, इतना आसानी से तो आज तक कबो नहीं आ रहा। छाप लीजिए जल्दी जल्दी फटाफट, कोई जाएगा नहीं। जो सिर्फ शादी के लिए पढ़ रहे हैं वही जाएंगे, उन्हीं को नींद आ रही है, और जिनको टीचर बनना है उनको नींद नहीं आ रही होगी। कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है, फ्री में दुनिया में कुछ नहीं मिलती है। एक सांस पाने के लिए भी एक सांस छोड़ना पड़ता है, समझ रहे हो कि नहीं? एक सांस छोड़ते हो तभी एक सांस अंदर आती है।
चलें आगे बढ़े, अगला बताइए। कितने लोग को नींद आ रही है? जिनको जिनको आ रही जान लो वो शादी के लिए पढ़ रहे हैं केवल, कि हाँ पढ़ते रहेंगे तो ब्याह हुआ हो जाएगा बस, उनको टीचर उचर बनने से कोनो मतलब नहीं। लिखिए। <coughs> अभी हम खाना बनाए नहीं है, कौन है खाने जा रहा है? अभी बनाएंगे चल के दो बजे तक। लिखिए क्वेश्चन क्या है अगला। हाँ भैया लिखो लिखो लिखो। 680 ग्राम 5 केजी का कितना परसेंट है बताइए, कितने लोग कर लेंगे? रख हौसला वो मंजर भी आएगा, खुशियों का चलकर समंदर भी आएगा, और थक कर ना बैठे मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मजा भी आएगा। चलिए देखिए, इसको थोड़ा सा मॉडिफाई करना चाहता था लेकिन नहीं किया, क्योंकि आप लोग बाद में मजा लेते हो। वो भी मिलेगी और मिलने का मजा भी आएगा। देखो यहाँ पे 680 ग्राम ना, एक्चुअली जो ये 5 केजी है इसको ग्राम में पहले चेंज करोगे, ठीक है। लिखो, चूंकि 1 केजी बराबर 1000 ग्राम, सो 5 केजी इक्वल 5000 ग्राम, यानी 5000 ग्राम की कंपेयर करना है 680 ग्राम से। वही वाला सूत्र लगाओगे जो बताया हूं। परसेंटेज बराबर प्राप्तांक 100 से गुणा करके पूर्णांक से भाग। प्राप्तांक मतलब वो छोटा सा भाग बड़े वाले भाग का जो है, पूर्णांक मतलब टोटल भाग। भैया अड़सठ में 5 से भाग देला चच्चा सब ही लोग और लिख ले, हम नहीं करने वाले हैं। हमारे स्पेशल डांस आ रहा समझ में? आरती मसीह भाई नाम आप लोग थोड़ा आसान रखा करिए जिससे मुझे बोलने में थोड़ा अच्छा लगे।
चलें आगे बढ़े। हम्म, और पढ़ना है का? ज्यादा देर तक हम खुद नहीं रुकेंगे, हमारे खुद है पच्चीस काम है। तो सजातीय विजातीय पद जानते हो आप सभी? ये तो आप सीरियल से पढ़ रहे थे, परसेंटेज वाला चैप्टर था ये, अध्याय था आपका आ, पांच नंबर ना, ये अध्याय पांच था ये। अच्छा, तो एक बटा दो को प्रतिशत में बदलिए, एक बटा दो को परसेंटेज में बदलिए, गोर घुमाए इसी में लपटते रहिए। चला बतावा हो सब चला। दीपिका यादव, शिवानी दुबे, अंकित, रामगोपाल, और कोई? देखो भैया हमारे बोतल में पानी होएगा है खत्म, और बिना पानी के अब हम और आगे बोल नहीं सकित। का बिजली का वोल्टेज यहाँ बहुत धीमा है, स्टेप। का मजा भी आएगा। तो आ गया आवाज क्या? इसकी बैटरी डिस्चार्ज हो गई, मैं बंद करने वाला ही था लेकिन ये पहले ही पिघल गया, समझ रहे हो? चलो तो आ गई आवाज।
यस, अभी तक जो नहीं सुन रहे थे ना वो भी सुनने लगे। क्यों? क्योंकि अभी तक वीडियो चल रहा था, सो रहे थे, मम्मी जान रही थी बिटिया पढ़ रही बैठ के, बेटुआ पढ़ रहा है, अचानक आवाज बंद हो गई तो लोग सोचेंगे अरे तो आवाज आना बंद हो गई, फिर वो पढ़ ही रहा है, इसलिए जग गए सब। आ गया ना, उसकी बैटरी गई और ये आवाज इसकी थोड़ी अलग होगी, एक ही कान में आ रही, दोनों में आ रही। ठीक है, तो बहुत बहुत थैंक यू आप सभी को। हाँ, जो बच्चे maths नहीं जानते हैं और जीरो से सीखना चाहते हैं, पहली बात तो वो टेलीग्राम पे हमें ज्वाइन करें ईमानदारी के साथ। इसका लिंक अभी रोहित जी आपको कमेंट में दे देंगे, आप ले लीजिए PVR Study सपोर्ट नाम से। और टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, फेसबुक और सभी ग्राम पर नाम एक है, PVR Study, ये आपका अपना ब्रांड है, ठीक है। बाकी एक चीज और है का, एक चीज और ये है कि जो बच्चे रेगुलर maths ढंग से पढ़ना चाहते हैं उनका समर बैच में एडमिशन हो रहा है अभी विदाउट ऑफर। गई पूरी तरह से गई, मतलब लाइट गई, तो इसमें वो बिना ऑफर के अभी एडमिशन कर सकते हैं, ठीक है। नंबर पे संपर्क करिए या फिर इंतजार करिए अगली बैच। मेरी आवाज आ रही है क्या? देखो यार इन्वर्टर लो हो गया, वो ओवरलोड हो गया पता नहीं कैसे, और लाइट तो चली गई अचानक, और ऐसा होना नहीं चाहिए फिलहाल, कुछ फॉल्ट होगा कहीं। वैसे कई पंखे कूलर और बहुत सारा झंझट चल रहा था, हो सकता है ऐसा पॉसिबल है कि जो है ओवरलोड हो गया, इसीलिए सब कुछ कट गया अचानक, और ऐसा होना नहीं चाहिए फिलहाल। एक जांच का विषय है कि ऐसा क्या हुआ। अ, इतना ज़्यादा लोड तो है नहीं, फिर ओवरलोड कैसे हो गया। मेरी आवाज़ आ रही क्या आप लोगों को? देखो लाइट चली गई अचानक और सारा सिस्टम इन्वर्टर पे चल रहा था जो कि ओवरलोड हो गया। मुझे लगता है उस रूम में इन लोगों ने कुछ चीज़ें ऐसे यूज किया होगा, और भी जो लोग रहते हैं साथ में, ये PVR Study के साथी लोग ही हैं, लेकिन ये लोग ध्यान नहीं देते हैं, कुछ किया होगा ऐसा, या कहीं कोई वायर शॉर्ट सर्किट कर रहा होगा, क्योंकि शॉर्ट सर्किट होने पर भी जो है वो ऐसा हो सकता है।
तो ठीक है, मैं सेशन बंद करता हूँ। बहुत बहुत thank you आप सभी को। आ, बात खत्म होती है यहीं पे आज की। और ठीक है, कुछ कहना है किसी को? लाइट नहीं है, सब इन्वर्टर से चल रहा है और ये ओवरलोड है, कुछ गड़बड़ है। ठीक है भैया, तो सभी को गुड नाइट। ठीक है, घर वाले बोलते हैं खूब पढ़ रहे हैं ग्यारह बजे तक। हाँ ठीक है, ठीक है, पढ़ते रहिए, अच्छी बात है। धन्यवाद आप सभी को। लाइट नहीं है और टाइम भी ओवर हो गया था और कुछ सिस्टम में फॉल्ट है क्योंकि ओवरलोड बता रहा है।